Welcome back to Desi Spark. Well, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि पाँच लाख के ऑन रोड प्राइस के बजट में आप कौन सी नई कार परचेज कर सकते हैं, क्योंकि बहुत लोगों का बजट काफ़ी ज़्यादा नहीं होता है, काफ़ी टाइट बजट होता है। एंड पाँच लाख का जो बजट है इसमें लोग सोचते हैं कि कौन सी अच्छी कार आएगी एंड काफ़ी ज़्यादा लोग कंफ्यूज ही रहते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम आपके हर एक कन्फ्यूजन को दूर करने वाले हैं एंड हम आपको टॉप फाइव बेस्ट कार बताने वाले हैं जो कि आप पाँच लाख के ऑन रोड प्राइस के बजट में परचेज कर सकते हैं। सो मेक श्योर आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें एंड आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो ऑटोमोबाइल से रिलेटेड लाते रहते हैं। नंबर एक पर जो कार हमने चूज किया यह है डैटसन की गो प्लस। हमने डैटसन गो को छोड़कर गो प्लस को इसलिए चूज किया है कि ये कार एक एमपीवी है एंड ये एक सेवन सीटर कार है। एंड अगर आप इसके थर्ड रो की सीट को फोल्ड करते हैं तो आपको काफ़ी बड़ा बूट स्पेस देखने को मिल जाता है। एंड अगर आपके घर पर बच्चे हैं तो आप उनको थर्ड रो पर बैठा भी सकते हैं। सो डैटसन गो के बजाय डैटसन गो प्लस को पाँच लाख के बजट में लेना एक वर्थ ऑप्शन है। बेसिकली दोनों ही कारों में इंजन वगैरह सब सेम ही आते हैं। लाइक हमें डैटसन गो प्लस में मिल जाता है 1.2 लीटर का इंजन जो कि 67 bhp के पावर एंड 104 Nm का टॉर्क जनरेट कर देती है। एंड अगर हम माइलेज की बात करते हैं तो डैटसन गो प्लस 19 से 20 के एम पर लीटर का माइलेज निकाल देती है। एंड यही सेम माइलेज डैटसन गो भी निकालती है। बेसिकली डैटसन गो एक हैचबैक कार है एंड अगर आपको एक हैचबैक कार चाहिए तो आप डैटसन गो की तरफ जा सकते हैं, बट आप मेरी मानिए कि आप डैटसन गो प्लस को ही लें अगर आपका बजट पाँच लाख रुपए तक का है। एंड जो वेरिएंट हम आपको बताने वाले हैं ये है डैटसन गो प्लस का बेस वेरिएंट जो कि डी वेरिएंट है। इसका एक्स शोरूम प्राइस चार लाख छब्बीस हज़ार रुपये है। इसका ऑन रोड प्राइस पाँच लाख दस हज़ार रुपये तक होने वाला है। ओवरऑल कार काफ़ी अच्छा है, बट आपको उसमें फीचर्स नहीं मिलने वाले हैं। फ्रंट के दोनों पावर विंडोज़ आपको मिल जाएंगे एंड म्यूजिक सिस्टम वगैरह या फिर कोई ऐसे फीचर्स नहीं मिलने वाले हैं। आप आफ्टर मार्केट या फिर शोरूम से बीस तीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा एक्सपेंड करके आप हर एक फ़ीचर्स को ऐड ऑन करवा सकते हैं। तो Datsun go plus first number पर चूज करने का यही रीज़न है कि ये कार काफ़ी बड़ी है and it's a MPV car and काफ़ी स्पेशियस कार है। बाकी कई लोगों को डैटसन की कारें नहीं पसंद है, तो अगर आपको भी डैटसन की कारें नहीं पसंद है तो आप नंबर दो पर जो कि हैचबैक है यह है रेनॉल्ट की क्विड, आप क्विड की तरफ भी जा सकते हैं। बेसिकली रेनॉल्ट के क्विड का आर एक्स एल वेरिएंट जो कि बेसिकली इसका बेस वेरिएंट है, क्योंकि पाँच लाख के ऑन रोड प्राइस में आपको बेस वेरिएंट ही मिलने वाला है। बस केवल आपको ऑल्टो का जो है वी एक्स आई वेरिएंट देखने को मिल जाएगा पाँच लाख के ऑन रोड प्राइस पर। So Renault Kwid R X L जो ये वेरिएंट है इसका एक्स शोरूम प्राइस चार लाख चौंसठ हज़ार रुपये है एंड इसका जो ऑन रोड प्राइस होने वाला है ये पाँच लाख तीस हज़ार रुपये तक का होने वाला है।
बेसिकली इसमें हमें 800 सीसी का इंजन देखने को मिलता है एंड माइलेज की बात करते हैं तो ये 24-25 के एम पर लीटर का माइलेज निकाल देती है। वहीं अगर इंजन पावर की बात करते हैं तो 53 bhp का पावर एंड 72 Nm का टॉर्क ये जनरेट कर देती है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करते हैं तो 28 लीटर का हमें इसमें फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाता है। 184 mm का ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है एंड 279 का बूट स्पेस जो कि काफ़ी बड़ा है। एंड कार के डिज़ाइन वगैरह की बात करते हैं तो काफ़ी अच्छा डिज़ाइन इस कार का है। तो आप रेनॉल्ट का क्विड भी पाँच लाख या फिर पाँच लाख तीस हज़ार रुपये के ऑन रोड प्राइस तक परचेज कर सकते हैं। नंबर तीन पर जो हमने कार पिक किया है ये मिडिल क्लास के दिलों पर राज करने वाली कार है। बेसिकली ये मारुति की ऑल्टो 800 है एंड ऑल्टो 800 का हमें वी एक्स आई वेरियंट पाँच लाख रुपए के ऑन रोड प्राइस पर देखने को मिलेगा, जिसका एक्सशोरूम प्राइस है चार लाख अट्ठाईस हज़ार रुपये एंड इसका ऑन रोड प्राइस पाँच लाख दस या पाँच लाख पंद्रह हज़ार रुपये तक होने वाला है। क्योंकि देखो एग्जैक्ट पाँच लाख के ऑन रोड प्राइस पर तो ऐसी कारें नहीं आएंगी, मतलब पाँच लाख से दस हज़ार पंद्रह हज़ार रुपये आपको जाना ही पड़ जाएगा। बाकी जो मारुति ऑल्टो वी एक्स आई है इसमें हमें काफ़ी अच्छे फीचर्स मिल जाते हैं। एंड इंजन की बात करते हैं तो इसमें सेवन नाइन सिक्स सी सी का इंजन आता है, forty seven B H P sixty nine N M torque वाला। एंड फीचर्स की बात करते हैं तो भाई इसमें हमें बेसिक नीड के हर एक फ़ीचर्स वगैरह मिल जाते हैं। इवन हमें इसमें touch screen, anti lock braking system, power windows, front के wheel covers, dual air bag के साथ साथ पावर स्टीयरिंग, एसी हीटर, ये सारे बेसिक नीड के फीचर्स वगैरह हमें ऑल्टो के वी एक्स आई वेरिएंट में देखने को मिल जाते हैं। नंबर चार पर जो हमने कार पिक किया ये अगेन मारुति की है, मारुति की ऑल्टो के टेन। ऑल्टो के टेन का हमें एल एक्स आई वेरिएंट जो कि साढ़े पाँच लाख रुपए के ऑन रोड प्राइस पर मिलने वाला है, क्योंकि जो इसका एल एक्स आई वेरिएंट है इसका जो एक्सशोरूम प्राइस है ये चार लाख बयासी हज़ार रुपये है। एंड ऑल्टो के टेन में हमें एक और वेरिएंट देखने को मिलता है जो कि ऑल्टो के टेन का स्टैंडर्ड वेरिएंट है, बट आप उस वेरिएंट को ना ही ले तो अच्छा है, क्योंकि हमें उसमें एसी हीटर ना ही कोई फीचर्स मिलते हैं, बिल्कुल बेसिक कार है वो। एंड अगर आप एल एक्स आई को परचेज करते हैं तो यहाँ पर हमें पावर स्टीयरिंग के साथ फ्रंट के पावर विंडो, एसी हीटर जैसे जो रिक्वायर्ड फीचर हैं ये सब देखने को मिल जाते हैं। Anti lock braking system and बहुत कुछ फीचर्स हमें इस कार में देखने को मिल जाते हैं। तो अगर इंजन की बात करते हैं तो इसमें हमें के टेन सी वाला इंजन देखने को मिलता है जो कि नाइन नाइन एट सी सी का है, sixty five B H P and eighty nine N M का टॉर्क जनरेट कर देती है, माइलेज पच्चीस के आसपास निकाल देती है, बूट स्पेस दो सौ चौदह लीटर का मिल जाता है। बेसिकली ऑल्टो के टेन को आप साढ़े पाँच लाख रुपए के ऑन रोड प्राइस तक परचेज कर सकते हैं। एंड इसका जो ये एल एक्स आई वेरिएंट है ये वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है, आप इसकी तरफ जा सकते हैं। सो ये टॉप फोर कार है जो आप पाँच लाख के ऑन रोड प्राइस पर परचेज कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको कोई एक ऊंची कार परचेज करनी है टॉल बॉय डिज़ाइन की तो आप मारुति की एस्प्रेसो की तरफ जा सकते हैं। एस्प्रेसो का स्टैंडर्ड वेरिएंट हमें पाँच लाख दस हज़ार रुपये के ऑन रोड प्राइस तक देखने को मिल जाएगा। एंड वहीं आप डैटसन की गो की तरफ जा सकते हैं या फिर डैटसन की रेडी गो, रेडी गो का भी हमें लाइक मिडिल वेरिएंट पाँच लाख के ऑन रोड प्राइस तक देखने को मिल जाएगा। बट जो टॉप फोर कार है वो यही है, एक डैटसन की है, दो मारुति का है एंड एक रेनॉल्ट का है।
तो आप इनकी तरफ भी जा सकते हैं। एंड अगर आपका बजट थोड़ा सा ज़्यादा है, लाइक पाँच लाख साठ या सत्तर हज़ार रुपये तक, तो आप hyundai की सेंट्रो को भी परचेज कर सकते हैं। बट सेंट्रो का केवल बेस वेरिएंट ही हमें पाँच साठ या पाँच सत्तर के On Road Price पर देखने को मिलने वाला है। तो यही था आज का video, top best car under five lakh on road price के बजट में जो आपको मिल जाएंगी। कैसा लगा आपको वीडियो कमेंट करके बता देना। एंड अगर आप इसी तरह की और वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट कर देना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।